Hello and welcome to TV KA PATAKA, your one stop destination for all entertainment news. Well दोस्तों, टीवी इंडस्ट्री की सबसे बड़ी प्रोड्यूसर ekta kapoor, जिनके सीरियल इस वक्त इंडस्ट्री में सबसे बड़े सुपरहिट माने जाते हैं, जिनकी हीरोइन और हीरो बनने का सपना हर कोई देखता है, क्या उस ekta kapoor ने आखिरकार dheeraj dhoopar के आगे और उनकी पॉपुलैरिटी के आगे घुटने टेक दिए हैं? जी हाँ दोस्तों, आखिरकार ekta kapoor को dheeraj dhoopar की डिमांड को मानकर उन्हें शो में वापस लाना पड़ रहा है। जी हाँ, आप सब समझ गए होंगे कि हम बात कर रहे हैं kundali bhagya में karan लूथरा की वापसी की। जी हाँ दोस्तों, खबर है कि ekta kapoor ने kundali bhagya में karan लूथरा यानी कि dheeraj dhoopar की एंट्री के लिए एक बहुत बड़ा कदम उठाया है। जी हाँ, kundali bhagya में एक बहुत बड़ा जनरेशन लीप आने वाला है और वो भी पूरे 20 साल का। 20 साल के लीप के बाद आपको प्रीता की बेटी बड़ी हो चुकी दिखाई देगी और साथ ही साथ शक्ति अरोड़ा शो से एग्जिट कर चुके होंगे, लेकिन उनकी एग्जिट के साथ साथ कई सारे राज खुलेंगे और वहां पे पता चलेगा कि शक्ति अरोड़ा असली karan लूथरा नहीं है बल्कि उसके बेस्ट फ्रेंड है और उसी यानी कि असली karan लूथरा dheeraj dhoopar वाले फेस के साथ वापस आ जाएंगे। और ये सारी कहानी, ये असलियत प्रीता की बेटी पता लगाएगी जो पूरे 25 साल की हो चुकी होगी। दोस्तों, कहानी में आप इस ट्विस्ट को देखने के लिए और नए जनरेशन लीप के साथ पुराने karan लूथरा को देखने के लिए कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं, हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप बिल्कुल ना भूलें।